तो यह तेटी बोल जो है बहुत महत पूरुण है और इसमें बहुत ही अच्छे पीकाप बजते हैं इसके बीना मैं कहता हूँ कि पीकाप ही बजाना असंभाव है ठीक है, तेटे ता तरीकिट तक तरीकिट, तद्धा तरीकिट तक तरीकिट, बहुत सारा तेटे का ही समू है और अगर ये तरीकिट का छोटा भाई है तेटे, तीरकिट में चार सब्द है और तेटे में दो सब्द है अपने योटूब चैनल धोलक टीचर में आपका स्वागत करता हूँ और पिकप भी ऐसे हैं कि कोई कितना भी बड़ा आर्टिस्ट हो उसको ये पिकप बजाना ही पड़ेगा क्योंकि ये हिंदी सिनेमा के गानों में बजने वाले बहुत ही महत्पूर्ण पिकप हैं तो कुछ ऐसे पिकप जो है मैं आज आपको वीडियो में सिखाऊंगा तो पहला पिकप है जो बहुत ज़्यादा बजाया जाता है उसका देखिए थोड़ा सा सुनाता हूँ फिर उसके बाद कैसे बजाना है ये सिखाऊंगा मैंने बिगनर्स के हिसाब से इसको 63 का टेम्पो योज किया है इसमें 1,2,3,4.1.2,3,4.1,2,3,4.1,2,3. तो ये पीक अप बहुत ज़्यादा बसता है एक कगैप है चिक ताता धादा बहुत सा धारन सा पीक अप है लेकिन बहुत काम का पीक अप है एक बहुत ही फेमस गाना मैं आपको बताता हूँ बहुत प्यार करते हैं तुमको सानम ये गाना उस पिक्चर के गाने में बहुत प्यार करते हैं तुमको सानम अंतरा भी बसता है कहां पर हमारी गजल है वहीं पर ये पिका पा जाता है आप गाना ज़रूर सुनिए तो इसमें क्या है? टेकनिकल बात आपको क्या दिक हो रही है? इसको समझना है इसमें वण का गैप है हमारी गजल है यहां से पिक अप आता है तो ओफ में पिक अप है तो यह पिक अप क्या है? पहले आप देखिए चिक, ताता, धाधा तो चिक मतलब छलना चिक, ताता ताता दोनों हाँ से बजाएंगे और धाधा धाधा तो चिक, ताता, धाधा यह तो हम इसको बोल सकते हैं वन, ताता, धाधा तो इसको पूरे ठेके के साथ आपको practice करना पड़ेगा देखने में बहुत आसान है लेकिन ऐसा नहीं सोचना है कि ये बजाने में भी आसान है जो लोग बजाते हैं ढोलक उनके लिए कोई मुस्किल नहीं बहुत आसान है लेकिन जो लोग सीख रहे हैं उनके लिए मुस्किल है तो वीडियो में सब को लेके चलना है चुकि सारे लोग वीडियो देखते हैं तो हर एस ग्रूप को लेके चलना है साथ में जो नया बिगनर है उसको भी लेके चलना है लेकिन ये चीज जानना बहुत ज़रूरी है आपको पीकप के बारे में तो बोलके है मत्ब चला चिक फिर ताता तो ताता तीन फिंगर से भी हम ता ले सकते हैं और इंडेक्स फिंगर के साथ में भी ले सकते हैं पर दोनों हाथ से लेना है अच्छा रहेगा कि आप ताता तीन शिंगर से ले फिर बाद में दादा इंडेर सिंगर के साथ ले तो चल रहे हैं बहुत ही साधारन सिंपल पिक अप है लेकिन बहुत ज़्यादा यह बजाया जाता है अब हम चलते हैं अपने दूसरे नंबर के पिक अप क्यों तो दूसरे नंबर का पिक अप जो है वो है तेटे का तेटे तबले का बहुत महत पूर्ण बोल है और उसी तरह से यह धोलक में भी बहुत ज़्यादा बजाया जाता है तो ते-टे पहले बजाते कैसे हैं एक बार देख लेते हैं तो ते-टे थ्री फिंगर से हम ते और इंडेक्स फिंगर से सेंटर पे ही टे ते-टे-टे-टे इसको आपको प्रैक्टिस करना चाहिए ते-टे-टे-टे और ये दोनों म्यूट बोल हैं आप जब ते-टे की प्रैक्टिस करें आप लेफ्ट पे अपना हाथ रख ले ताकि उसका साउंड गुजे नहीं तो ते-टे-टे-टे-टे-टे-टे फिर इस ते-टे को बहुत सारे लोग तिट भी बोलते हैं लेकिन तिट जो है ते-टे-टे-टे-टे-टे-टे-टे-टे-टे-टे-टे-टे-टे अपने साथा प्रैक्टिस के लिए तो आप CEO बोलते है इसको भी आप लिख लीजिए इसको प्रेक्टिस करिए अब तेटे की खास तोर से कैसे प्रेक्टिस करना चाहिए और तेटे के फिर हम पिक अप कैसे बनाएंगे इस बारे में बात करते हैं तो तेटे मेंने आपको बताए तलिविख अब इसको इसको सिंगल दबल की स्पीट में प्रेक्टिस करेंगे कैसे टेटे इते इते जा रहा है तो आप इसको फाच कर लेजें इसमीक मेंा जाइए और फास्ट करिए आप इसको फिर उसकी डबल आप करिए इससे आपका सिंगल और डबल की ले भी अच्छी हो जाएगी अब हम चलते हैं इससे पीक अप कैसे बनाते हैं अग इस बोल सम्मू के पीक अप भी बहुत ज्यादा बचते हैं यह बहुत फेमस इसकी लिए आपको इस तेटे के प्रेक्टिस करना बहुत ज़रूरी है तो आप तेटे से पीक अप बनाएंगे देखिए कैसे तो यह तेटे का पीक अप हो गया तो बोल हो जाएगा तेटे ताता तेटे ताता चीक ताता धाधा धिन तेटे ताता अप इसको बजाना के से तो मैंने आपको बताया तेटे फिर ताता है तो पहले ता के साथ में हमको लेफ्ट हैंड भी लगाना है मतलब ताता जो पहला तार है उसके साथ में लेफ्ट हैंड में भी का बजाना है तो यह दोनों हाथ साथ में हो जाएगा अगर ताता बजाने में आपको problem होती है तो आप ताता को सिर्फ अलग से practice कर लेजिए ताता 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 तो pick up क्या है यहाँ पर आपको less समझ के बजाना पड़ेगा मैंने पहले ही कहा कि जितना आसान लगता है उतना आसान होता नहीं है जब आप बजाने जाएंगे तो हो सकता है कि आपका लेज कम हो या जादा हो जाए इसलिए बहुत समाजदारी के साथ आपको प्रैक्टिस करना है यह हमारा दूसरा पीकप था अब हम चलते हैं अपने तीसरे पीकप की तरफ जो इससे मिलता जुलता है लेकिन थोड़ा कमपोजिशन चेंज है तो तीसरा पीकप हमारा क्या है ते टे ताता ते टे ताता तक धानाना धानाना जैसा बोल है वैसा ही आपको बोलना है जब आप अच्छे से बोलने लगोगे तो जरूर आप अच्छा बजाने लगोगे इसलिए बोल को पढ़िए जब आप पढ़ेंगे तो आगे बढ़ेंगे आठ में गिन के दिखाता हूँ खड़ा ठेका, मठका ठेका, डीजी ठेका सब मैं आप इसको बजा सकते हैं अब बचाओंगहाँ या खड़ा ठेका में दोनों में बजा के दिखा के दिखाऊँगा पहले देखिए खड़ा ठेका में, ये जो है, तेटे ताता तो आपको पता है, मैंने अभी बताया था, तेटे ताता सेम वही बोल यहाँ पर है, पहले के साथ में का रहा है, तेटे ताता, तेटे ताता, फिर तक, जब तक बजाएंगे तो इस तरफ कुछ नहीं बजाएंगे, तक, एसा, तेटे ताता, तक, दानाना, दानाना, दिन, कितनी बार धा आ रहा है, कितनी बार ना आ रहा है, इस इसको समझना है, धा और ना जो है, सेम जगे है, कोई दिकत नहीं, सिर्फ आपको धा और ना कितनी बार है, इसको समझना है, तो तेटे ताता, तेटे ताता, तक, धानाना, धानाना, धिन, धा के बाद दो ना आ रहा है एक बार फिल से देखिए फास्ट बजाएंगे और फास्ट बजाना है जितना आप फास्ट प्रेक्टिस करेंगे उतना ही आप आगे बढ़ जाएंगे लेकिन फास्ट बजाने का मतलब ऐसा है नहीं कि लै जो है गड़बड हो जाए या बोलो की किलेरटी खतम हो जाए उस सब को देख करके आपको प्रेक्टिस करना है तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइए और जो लोग नए हैं जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आईकॉन को दबा दें और उसको all में कर दें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को सेर कर दीजे ताकि बहुत सारे लोग जो है हमारे इस चैनल से जूड़ें सीखें और संगीत का डोला कानन ले और एक छोटी सी प्यारी सी कमेंट जरूर आप करिए कि आपको आज का वीडियो कैसे लगा और जिन लोगों को डोलाग खरीदना है मेरा नंबर वीडियो पे है मेरे पास बहुत अच्छी ची डोलाग है आप खरीद सकते हैं मुझे कॉंटेक्ट कर सकते हैं आज के वीडियो को देखने के लिए धन्दबाद थैंक्स फार वाचिंग